Hi friend, welcome to Ck Study 3.0। आज हम लोग इस वीडियो में साधारण ब्याज निकालना सीखेंगे, ठीक ना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन में क्या है, सोलह सौ रुपया का चार परसेंट ब्याज की दर से पाँच महीने का ब्याज कितना होगा, ठीक ना। मान के चलिए आपने किसी को सोलह सौ रुपया दिए, ठीक, इस पर किस दर पर, तो चार परसेंट की दर पर, ठीक। इसके बाद कितना महीना के निकालना, पाँच महीना के लिए दिए हैं, तो आपको पाँच महीना के बाद वो आपको पैसा माने कितना ब्याज आपको रिटर्न देगा। तो इसी पर हम लोग आज एक सवाल बनाते हैं, ठीक ना। इसी को हम सॉल्व करते हैं। जो रुपया में दिया होता है उसको क्या हम कहते हैं, मूलधन। तो हम यहाँ मूलधन लिख देंगे, ठीक ना। ठीक, मूलधन आपका कितना दिया हुआ है, तो सोलह सौ रुपया। तो यहाँ हम लिख लेंगे सोलह सौ रुपया आपका क्या हुआ, मूलधन हो गया, ठीक। जो परसेंट आगा लगा रहता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, दर कहते हैं। तो हम लोग यहाँ पर ही दर लिख लेंगे। दर आपका कितना दिया हुआ है, चार परसेंट की दर से आपको दिया है, ठीक ना। और समय कितना समय के लिए दिया है, तो समय आपका हो गया चार महीने के लिए, ठीक ना, सॉरी पाँच महीने के लिए। तो हम हम लोग यहाँ पाँच महीना लिख लेंगे, ठीक। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर एक सूत्र होता है, ठीक ना, साधारण साधारण ब्याज बराबर होता है आपका मूलधन गुना दर गुना समय होता है, बट्टा सौ से हम लोग क्या करते हैं, तो भाग कर देते हैं, ठीक। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे मूलधन कितना दिया है, तो मूलधन आपका है सोलह सौ रुपया, तो हम यहाँ सोलह सौ दे देंगे, गुना है तो गुना का चिन्ह दे देंगे। इसके बाद देखेंगे दर कितना है, तो चार परसेंट है, तो हम यहाँ पर चार दे देंगे, गुना का चिन्ह दे देंगे। और समय कितना है, तो पाँच महीने के लिए दिए हैं, ठीक ना। इसके बाद क्या करेंगे, सौ से हम लोग भाग कर देंगे, ठीक। जो दशमलव था इसको हम बटा बदल दिए, ठीक ना। अब जीरो से जीरो को हम कैंसिल कर देंगे, ठीक। इसके बाद क्या करेंगे, बचा कितना, सोलह गुना चार गुना कितना है, तो पाँच है, ठीक ना। हम इसको गुना करते हैं, सोलह को पहले चार से गुना करेंगे, जो जितना आएगा इसको हम पाँच से गुना करेंगे, तो ठीक ना। तो करेंगे अगर गुना तो चौंसठ आएगा, चौंसठ को अगर हम पाँच से गुना करते हैं बीस हाथ में दो, तीस और दो बत्तीस हो गया, माने आपका आंसर कितना निकल के आया तो तीन सौ बीस रुपया आपका आंसर हो गया, ठीक ना। सोलह रुपये का माने चार परसेंट की ब्याज की दर से आपका पाँच महीना में कितना होगा तो तीन सौ बीस रुपया आपका क्या होगा, ब्याज हो गया, ठीक ना। तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।